हेलो बच्चों, very good morning all of you. How are you all? This is your ANURADHA MAM. Welcome to the TMIS Home Education unit 2 day 7 में आपका स्वागत है। तो बच्चों आज का हम अपना लेसन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम निकाल लेंगे जो हमारी पाठ्य पुस्तिका की बुक है। तो पाठ्य पुस्तिका की बुक में हम निकालेंगे S R number 5 UNIT 2 यानी कि इकाई 2 का एस आर नंबर 5। तो एस आर नंबर 5 में क्या दिया हुआ है? एस आर नंबर 5 में है स्वर ओ और एस आर नंबर 6 में स्वर औ। ओ से S R number 5 page number 26 स्वर ओ, ओ से ओठ, ओ से ओठ, ओ से ओखली, ओ से ओखली, ओ से ओस, ओ से ओस, ओ से ओढ़नी, ओ से ओढ़नी। वापस एक बार दोहरा लेते हैं। ओ से ओठ, ओ से ओठ, ओ से ओखली, ओ से ओखली, ओ से ओस, ओ से ओस, ओ से ओढ़नी, ओ से ओढ़नी। नीचे यहाँ पर देख लेते हैं ओठ की कविता लिखी हुई है। ओठ से बोलो मीठी बात, ओठ से बोलो मीठी बात, बताई है सबने पते की बात, बताई है सबने पते की बात। रिपीट अगेन। ओठ से बोलो मीठी बात, ओठ से बोलो मीठी बात, बताई है सबने पते की बात, बताई है सबने पते की बात। इस तरह हम आते हैं ऐसा नंबर 6 में। तो हमारा ऐसा नंबर 6 है औ, पेज नंबर 27। औ से औरत, औ से औरत, औ से औषध, औ से औषध, औ से औषधालय, औ से औषधालय, औ से औजार, औ से औजार। फिर यहाँ पर औषध की, हाँ, औषध की कविता भी दी। औषध खाओ जब हो बीमार, औषध खाओ जब हो बीमार, माँ खिलाती करती प्यार, माँ खिलाती करती प्यार। तो बच्चों अभी हमने कौन सा स्वर पढ़ा? स्वर ओ पढ़ा और स्वर औ पढ़ा। अब हम आगे बढ़ेंगे तो हम देख लेते हैं ऐसा नंबर 7 पेज नंबर 28। हमारी कहानी आज, हमारी कहानी का शीर्षक क्या है? अनोखा उपहार। जो हमारी कहानी है उसका शीर्षक है अनोखा उपहार। तो हम स्टार्ट करते हैं। अमन और इला के दादा दादी गांव से उनके घर आए हैं। अमन और इला के दादा दादी गांव से उनके घर आए हैं। अब तो जो इला है वो कहती है अब आप यहीं रहना, अब आप यहीं रहना।
फिर जो दादी है वो कहती हैं, यह लो आप दोनों को उपहार। दादी आई ना जो इला और अमन की, वो कहती हैं, ये लो आप दोनों का उपहार। अरे वाह, अमन और इला कहते हैं, अरे वाह। शाम को पापा गमले लाए, शाम को पापा गमले लाए और बोले इनमें पौधे लगाना, और बोले इनमें पौधे लगाना। आप लोगों ने हमें अनोखा उपहार दिया है। जो बच्चे हैं वो कहते हैं आप लोगों ने हमें अनोखा उपहार दिया है। तो बच्चों, हमारी जो कहानी का शीर्षक क्या था? अनोखा उपहार। और यहाँ पे अनोखा उपहार क्या है? जो दादी ने उनको उपहार में पौधे दिए हैं ना, तो इसलिए हमारी कहानी का शीर्षक है अनोखा उपहार। यानी कि बाकी सारे गिफ्ट तो सभी देते हैं, बट पौधे बहुत कम लोग देते हैं, है ना। तो इसलिए क्या है हमारी कहानी का शीर्षक अनोखा उपहार। एक बार रिपीट कर लेते हैं। अमन और इला के दादा दादी गांव से उनके घर आए। जो अमन और इला है उनके दादा दादी गांव से उनके घर पे आए हैं। अब आप यहीं रहना। जो बच्चे हैं अमन और इला वो कहते हैं अब आप यहीं रहना। दादी कहती हैं यह लो आप दोनों का उपहार। दादी कहती हैं यह लो आप दोनों का उपहार। अरे वाह, बच्चे कहते हैं इला और अमन कि वाह, अरे वाह। पापा के पापा शाम को पापा गमले लाए। जो अमन और इला के पापा हैं वो शाम को गमले लेकर आए। बोले अपने पौधे इनमें लगाना, और पापा ने कहा अपने पौधे इनमें लगाना। फिर बच्चे कहते हैं आप लोगों ने हमें हमें अनोखा उपहार दिया है। जो इला और अमन है वो दादा दादी को कहते हैं आपने हमें अनोखा उपहार दिया है। तो इस तरह से बच्चों हमने हमारी कहानी यहाँ फिनिश की। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमारी कहानी में दी हुई है शब्दावली। शब्दावली में क्या दिया हुआ है? शाम। शाम जब सूरज ढलता है तो उस टाइम को हम क्या बोलते हैं? शाम, है ना, इवनिंग टाइम। जब सूरज ढलता है, सनराइज का टाइम होता है तो हम क्या बोलते हैं? शाम का टाइम बोलते हैं उसको ना, शाम का समय। फिर एक गांव, जहाँ पर ये देखो यहाँ पर गांव का पिक्चर दिया हुआ है, छोटे छोटे घर दिए हैं, पेड़ दिए हैं। फिर है घर, यहाँ पे घर का पिक्चर दिया हुआ है। यहाँ पर है उपहार, उपहार यानी गिफ्ट का पिक्चर दिया हुआ है। यहाँ पर गमला यानी पॉट, इंग्लिश में हम इसको पॉट बोलते हैं ना, हिंदी में हम इसको गमला बोलते हैं, तो गमले का पिक्चर दिया है। फिर है पौधा, पौधा यानी एक छोटा सा पौधा है ना, बीज होता है, बीज को हम मिट्टी में डालते हैं, फिर उसमें से पौधा आता है ना, और पौधा बड़ा होकर क्या बनता है? पेड़ बनता है। तो बच्चों इस तरह से हमने अपनी कहानी अनोखा उपहार भी पढ़ ली। अब हम आते हैं अपनी कार्य पुस्तिका की ओर।
तो कार्यपुस्तिका में भी इसी तरह से हम इकाई दो और वर्कशीट नंबर सेवन ओपन करेंगे। वर्कशीट नंबर सेवन तो हमें क्या करना है, इसका प्रश्न नंबर एक देख लेते हैं। चित्रों को पहचानिए और उनके नीचे दिए गए नाम को ए, ऐ, ओ या औ स्वर लिखकर पूरा कीजिए। तो हम इसे पूरा कर लेंगे। सबसे पहले किसका पिक्चर दिया हुआ है? ओठ का। तो कौन सा स्वर आएगा यहाँ पर? छोटा वाला ओ, जिसमें एक मात्रा होती है ना, ओ। फिर है औजार, औजार। तो इसमें कौन सा औ आ, औ आता है इसमें ना, ओ नहीं आता, ओ से औजार हो जाएगा। यहाँ पे क्या आएगा? औजार, आ, फिर उसमें दो मात्राएं, औजार। ओखली, इसमें भी छोटा वाला ओ आता है ना, ओ आता है, इसमें औ नहीं आता, इसमें ओ आता है। फिर है औषधालय, औषध, सॉरी औषध, औषध, तो इसमें भी क्या आएगा? औ आएगा ना, तो इसमें भी औ लिख लेंगे। फिर है ऐनक, ऐनक, ऐनक में कौन सा ए आता है? बड़ा वाला ए, जिसमें मात्रा होती है ना। एल्बम, एल्बम में कौन सा ए आता है जिसमें मात्रा नहीं होती है। ओढ़नी, ओढ़नी में कौन सा ओ आता है बेटा? यस, वेरी गुड, ओढ़नी में भी छोटा वाला ओ आता है, क्योंकि ओढ़नी नहीं होती, ओढ़नी होती है ना। फिर है औरत, औरत, औरत में औ आता है ना, औ। इस तरह से बच्चों हम वर्कशीट नंबर सेवन का प्रश्न नंबर एक कंप्लीट कर लेंगे। वर्कशीट नंबर एक कंप्लीट करने के बाद इसमें जो शब्द संसार दिए गए हैं यहाँ पर आपको देखिए, अनोखा, क, से, अच्छा, ने, दिया, यह, यह आपको अपने नोटबुक में भी लिखना है। ओके बेटा, अभी आपको इसमें जो भी समझ में नहीं आता है तो आप हमसे डाउट कॉर्नर पे पूछ सकते हैं। तो बच्चों आज हमने क्या क्या किया? आज हमने अनोखा उपहार कहानी पढ़ी, औ स्वर पढ़ा, ओ स्वर पढ़ा, औ स्वर पढ़ा है ना, और सब संसार के शब्द लिखने सीखे। और अब हम आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों आज का आपका होमवर्क क्या रहेगा वो देख लेते हैं एक बार। बच्चों आपको क्या करना है, जो हमने आज कहानी पढ़ी थी ना, ऐसा नंबर सेवन, ऐसा नंबर एट, अनोखा उपहार, आपको कहानी पढ़कर अपने मम्मी पापा उनकी हेल्प से आपको पढ़ना है और सुनाना है। फिर आपको इसमें जो भी समझ में नहीं आता है तो आप हमसे डाउट कॉर्नर पे पूछ सकते हैं। और बेटा आपको एक काम और करना है, जैसे इसमें इनके दादा दादी ने इनको छोटा पौधा दिया था, फिर उन्होंने गमले में पौधे को लगाया था, इसी तरह से आपको भी एक पौधा लेकर उसको लगाना है। ओके बच्चों, चलो अभी हमारा आज का यहाँ पर वर्क फिनिश होता है, समाप्त होता है। सो thank you, जय हिंद, have a good day.